नमस्कार, आप देख रहे हैं Ibps Guruji और आज हम चर्चा करने वाले हैं SSC CGL exam के बारे में। आप में से काफ़ी लोगों ने एग्ज़ाम के बारे में सुना होगा और काफ़ी लोगों ने एग्ज़ाम का नाम भी नहीं सुना होगा। काफ़ी लोगों को अभी तक ऐसा ही लगता होगा कि एसएससी मतलब दसवीं लेवल की एग्ज़ाम, ठीक है, बट ऐसा नहीं है। एसएससी सीजीएल यानी staff selection commission exam conduct करता है सीजीएल की, सीएचएसएल की और एमटीएस की। हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं सीजीएल एग्ज़ाम्स के बारे में। काफ़ी लोगों को पता नहीं होगा कि सीजीएल एग्ज़ाम से होता क्या है, उनमें पोस्ट कितनी होती है, age limit कितना होता है, qualification क्या क्या चाहिए, एग्ज़ाम पैटर्न क्या होता है और सिलेबस क्या होता है। और ये ऐसी एग्ज़ाम है जिसमें इंटरव्यू होता ही नहीं है और आपको Income Tax Officer तक बनने का मौका मिल जाता है। तो बने रहे इस वीडियो के साथ, मैं आपको देने वाला हूं पूरी जानकारी एसएससी सीजीएल के बारे में, ठीक है। वीडियो को अंत तक पूरा देखना, स्किप मत करना, क्योंकि कुछ पोर्शन छूट जाएगा तो कुछ आपको पता नहीं चलेगा। तो अगर जानकारी पूरी चाहिए तो वीडियो भी पूरा देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, एसएससी का फुल फॉर्म है Staff Selection Commission और इसका हिंदी में मीनिंग होता है कर्मचारी चयन आयोग। दूसरी चीज़, सीजीएल का फुल फॉर्म है Combined Graduate Level, ठीक है। तो SSC will hold the CGL level examination for filling up of various group B and group C post. SSC क्या करता है, सीजीएल लेवल की एग्जामिनेशन लेता है। वो किस पोस्ट के लिए लेता है, तो ग्रुप बी कैटेगरी और ग्रुप सी कैटेगरी की पोस्ट के लिए ये एग्ज़ाम कंडक्ट करता है सीजीएल वाली, ठीक है। Different of ministries, departments and organisation, मतलब ग्रुप बी और ग्रुप सी लेवल की post different different ministries, departments and organisation की होती है। कौन कौन सी पोस्ट, तो चलिए मैं आपको पोस्ट बता देता हूँ। सबसे पहले देखेंगे पे लेवल एट की पोस्ट, ठीक है। पे लेवल एट में सिर्फ दो पोस्ट है, असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर और assistant accounts officer. Assistant audit officer, अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा आप, हर पोस्ट की age limit आपको यहीं मिल जाएगी, ठीक है। जैसे असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के लिए age limit क्या है, not more than exceeding thirty years, मतलब आपकी एज एज जो है वो तीस से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, तीस तक, ठीक है। और असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर यानी आपकी एज भी तीस से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, मतलब पे लेवल एट के लिए आपकी age limit थर्टी तक ही है, थर्टी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, तो ही आप अप्लाई कर सकते हो। बढ़ते हैं पे लेवल सेवन की पोस्ट देखने के लिए। तो ये है पे लेवल सेवन की पोस्ट, और अगर आपको सारे पोस्ट पढ़ने हैं तो वीडियो पॉज करके आराम से पोस्ट भी देख लीजिएगा, नेम ऑफ the post और age limit भी देख लीजिएगा सभी पोस्ट का, क्योंकि कुछ कुछ पोस्ट के लिए age limit वेरी कर रहा है, ठीक है। इसमें कौन सा है, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, जिसकी age limit है बीस से तीस साल। इसमें क्या है, assistant section officer डिपार्टमेंट बदल गया, जिसमें age limit है तीस साल से ज़्यादा नहीं होना। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर यहाँ तक चल रहा है, उसके बाद असिस्टेंट है, उसके बाद असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर अगेन है, उसके बाद ये रहा आपका post income tax of depart inspector of income tax, ठीक है, या फिर इंस्पेक्टर ऑफ सेंट्रल एक्साइज, या फिर इंस्पेक्टर ऑफ प्रिवेंटिव ऑफिसर, या फिर इंस्पेक्टर ऑफ एग्जामिनर। तो ये इंस्पेक्टर वाली पोस्ट है और age limit not more than thirty years, ठीक है। और assistant enforcement officer, sub inspector, inspectors post और इंस्पेक्टर। मुझे उम्मीद है कि आप सारी वीडियो को पॉज करेंगे और age limit देख लेंगे। बढ़ते हैं पे लेवल सिक्स की पोस्ट के लिए। ये पे लेवल सिक्स की पोस्ट है। यहाँ पे असिस्टेंट है, असिस्टेंट्स और सुपरिटेंडेंट है, डिविजनल अकाउंटेंट है, सब इंस्पेक्टर है, जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर है और स्टैटिस्टिकल इन्वेस्टिगेटर ग्रेड टू की भी पोस्ट है, ठीक है। age limit यहाँ तक नॉट एक्सीडिंग थर्टी ईयर्स है, अप टू थर्टी ईयर्स है, ये अप टू थर्टी टू ईयर्स है जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर, और ये भी नॉट एक्सीडिंग थर्टी ईयर्स है। आप वीडियो पॉज करके आराम से पढ़ लीजिए कौन से मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट और या कैडर की पोस्ट है। बढ़ते हैं अगले पे लेवल फाइव की पोस्ट पे। पे लेवल फाइव में आपको मिलता है ऑडिटर की पोस्ट और अकाउंटेंट की पोस्ट और अकाउंटेंट और जूनियर अकाउंटेंट की पोस्ट। age limit की बात करें तो अठारह से सत्ताईस साल है सभी में, ठीक है। बढ़ते हैं अगली पे लेवल फोर की पोस्ट के बारे में। पे लेवल फोर में कौन कौन सी पोस्ट है? Senior secretariat assistant and upper division clerks, text assistant, sub inspector, upper division clerks. तो सभी के लिए age limit 18 से 27 इयर्स है, तो मैक्सिमम 27 इयर्स होना चाहिए। अगर आप 27 से ज़्यादा हो तो इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं हो, बट वो 30 इयर्स वाली पोस्ट के लिए एलिजिबल कहलाओगे। मुझे उम्मीद है कि आपको सारी पोस्ट के बारे में जानकारी मिल गई होगी और age limit की भी जानकारी मिल गई होगी। अगर age limit की जानकारी मिल गई है तो अब बाकी बचा है कि age limit में क्या कोई रिलैक्सेशन मिलता है। तो जी हाँ, रिलैक्सेशन मिलता है, उनको मिलता है जो कम्युनिटी में ऑलरेडी है। तो अगर आप एस टी एस सी में से हो तो आपको पाँच साल का age relaxation मिलता है, मतलब मैक्सिमम एज ट्वेंटी सेवन है तो उसमें पाँच साल जोड़ दो तो कितना हो जाएगा, बत्तीस साल। और मैक्सिमम एज थर्टी है तो उसमें पाँच साल जोड़ दो तो कितना हो जाएगा, पैंतीस साल। तो रिस्पेक्टिव पोस्ट के मुताबिक आप उस साल तक अप्लाई कर सकते हो। अगर ओबीसी कम्युनिटी में हो तो तीन साल का एक्सटेंशन मिलता है। पीडब्ल्यूडी यानी पर्सन विद डिसेबिलिटी में अनरिजर्व्ड हो तो दस साल का, पर्सन विद डिसेबिलिटी में ओबीसी हो तो तेरह साल का और पर्सन विद डिसेबिलिटी में एस टी एस सी हो तो पंद्रह साल का। एक्स सर्विसमैन को three years after the deduction of the military service rendered from the actual age on the closing date. ठीक है, तो ये है Age Relaxation. तो अब तक मैंने आपको बता दिया कि पोस्ट कौन-कौन सी होती है। आपके लिए बहुत सारी इंपॉर्टेंट पोस्ट मिल जाती है और उसकी Age Limit भी जनरली ट्वेंटी से थर्टी या तो एटीन से ट्वेंटी सेवन के बीच में ही वेरी करती है। तो आपके लिए ये बहुत अच्छी एग्ज़ाम है क्योंकि इसमें इंटरव्यू होता ही नहीं है। और सबसे मज़ेदार ये बात भी बता दूं कि आप फाइनल ईयर में हो तो भी अप्लाई कर सकते हो, तो है ना मज़ेदार वाली बात। तो मैंने आपको बता दिया Age Limit तक की बात है। तो अब चलते हैं एजुकेशनल qualification की ओर कि qualification क्या चाहिए। जनरली आपको बैचलर्स डिग्री ही चाहिए फ्रॉम रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी और इट्स इक्विवेलेंट। ठीक है, तो मतलब अगर आप बैचलर डिग्री होल्डर हो, ग्रेजुएट हो, तो आपको ये, मतलब आप ये SSC CGL exam के लिए एलिजिबल हो। ठीक है, और जो कैंडिडेट्स फाइनल ईयर में हैं उनके ग्रेजुएशन के, वो भी अप्लाई कर सकते हैं, तो उनके लिए खुशखबरी। However, they must possess the essential qualification on or before given date. उनको मतलब qualification एसेंशियल करना पड़ेगा, मतलब वो पास हो चुके होने चाहिए गिवन डेट के मुताबिक। मतलब जब भी नोटिफिकेशन आएगा उसमें डेट मेंशन रहेगा। अगर आप फाइनल ईयर या सेमेस्टर में हो और अप्लाई कर रहे हो तो इस डेट से पहले तो आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए। इन शॉर्ट जब टीयर फोर आता है ना, उससे पहले रिजल्ट आ जाना चाहिए और ऑब्वियसली उससे पहले रिजल्ट आ ही जाता है। ठीक है, तो आप समझ लो सारी पोस्ट के लिए बैचलर्स डिग्री एलिजिबल है। बट यहाँ पे ऑल अदर लिखा है, तो हाँ दो तीन पोस्ट ऐसी है जिसके लिए डिज़ायर्ड qualification चाहिए। वो कौन-कौन सी है वो बता देते हैं। बाकी जनरली तो बैचलर्स डिग्री होल्डर अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी Percentage Criteria नहीं है। आपका ड्रॉप हो कॉलेज में या फिर प-, मतलब बैकलॉग हो, एटीकेटी हो और फिर बाद में सॉल्व की गई हो तो भी आप अप्लाई तो कर ही सकते हो। ठीक है, कोई मिनिमम परसेंटेज का क्राइटेरिया इसमें नहीं है, जिसमें है वो मैं दिखाने वाला हूँ अभी। तो चलिए आगे देखते हैं। जैसे कि असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर है और असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर की पोस्ट है, इसके लिए डिज़ायरेबल qualification है चार्टर्ड अकाउंटेंट या तो फिर कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट या तो फिर कंपनी सेक्रेटरी या तो फिर मास्टर्स इन कॉमर्स या तो फिर मास्टर्स इन बिजनेस स्टडीज़ या तो फिर masters in business administration finance या तो फिर मास्टर्स इन बिजनेस इकोनॉमिक्स। तो ये पोस्ट डिज़ायरेबल है किस पोस्ट के लिए? असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के लिए और असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर के लिए। अगर आप, अ, ये पो-, मतलब ये qualification है तो आप डिज़ायर्ड कैंडिडेट हो। तो एक और पोस्ट है जूनियर स्टेटिस्टिकल ऑफिसर, इसके लिए भी आपको चाहिए bachelor's degree in any subject. आपकी बैचलर्स डिग्री कोई भी सब्जेक्ट में होगी तो चलेगा, but with at least sixty percentage marks in mathematics at twelfth standard. आपकी बारहवीं में सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए मैथमेटिक्स में, या तो यानी अथवा इसके आ, मतलब इसके ये ना हो तो ये होना चाहिए, बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए कोई भी सब्जेक्ट में, but statistics as one of the subject at degree level. मतलब आप ग्रेजुएशन कर रहे हो, कॉलेज का मतलब कॉलेज कर रहे हो, उसमें आपका स्टेटिस्टिक्स एक सब्जेक्ट होना कंपलसरी है, तो ही आप जूनियर स्टेटिस्टिकल ऑफिसर के लिए अप्लाई कर सकते हो या उसकी प्रायोरिटी डाल सकते हो। अगला स्टेटिस्टिकल इन्वेस्टिगेटर ग्रेड टू, इस पोस्ट के लिए भी डिजायरेबल qualification है और वो क्या है, bachelor's degree in any subject, कोई भी सब्जेक्ट में होगी बैचलर्स डिग्री तो चलेगा, but statistics as one of the subject from recognise university और इंस्टीट्यूट, यानी आपका स्टेटिस्टिक्स एक सब्जेक्ट तो होना ही चाहिए ग्रेजुएशन में। The candidates must have studied statistics as a subject in all three years of their graduation course. अगर आप ग्रेजुएशन कोर्स कर रहे हो थ्री इयर्स या थ्री इयर्स वाला, तो आपका आपने स्टेटिस्टिक्स पढ़ा हुआ होना कंपलसरी है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने qualification तक बता दिया आपको, मैंने बता दिया कि पोस्ट कौन कौन सी है, ठीक है, बता दिया कि age limit क्या चाहिए, जनरली कितनी है, अठारह से थर्टी टू तक वेरी कर रही है, ठीक है। एजुकेशनल qualification क्या चाहिए, तो ग्रेजुएशन ही चाहिए, उसके लिए और कुछ नहीं चाहिए। सिर्फ तीन पोस्ट ऐसी है जिसके लिए डिजायर्ड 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 qualification है, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे कि भाई अब ये तो पता चल गया कि हम एलिजिबल है, तो सर अब ये भी बता दो कि Selection Procedure क्या है, ठीक है। अब जब का आपको पता चल गया है कि मैं एलिजिबल हूँ SSC CGL apply करने के लिए क्या चाहिए, age limit या तो अठारह से सत्ताईस साल तक की मैंने देखी है, या तो बीस से तीस साल, या तो not exceeding thirty two years, ठीक है। तो ये age limit है। और ग्रेजुएशन इन एनी डिसिप्लिन, ठीक है। और तीन पोस्ट ऐसी है जिसके लिए डिज़ायर्ड qualification चाहिए, वो होगा तो ही आप उसके लिए एलिजिबल हो, वरना बहुत सारी पोस्ट है उनके लिए तो एलिजिबल हो ही। और इम्पोर्टेंट बात क्या है, यहाँ पे कोई Percentage Criteria नहीं है, फाइनल ईयर के स्टूडेंट भी अप्लाई कर सकते हैं और कोई इंटरव्यू भी नहीं है। तो चलो बताता हूँ कि Selection Procedure क्या है। तो Selection Procedure यहाँ पे बताई गई है कि स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, सबसे पहला होता है टीयर वन, जो होता है कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन, वो आप क्वालिफाई करोगे तभी जाओगे टीयर टू के लिए, वो होता है कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन। आप ये दोनों क्वालिफाई कर लोगे उसके बाद आपको देना पड़ेगा टीयर थ्री, वो होता है pen and paper mode, descriptive paper होता है जिसमें आपको लिखना रहता है। और उसके बाद होता है फाइनल टीयर फोर जो होता है कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट और data entry skill test. Wherever applicable का मतलब है कि ये सभी पोस्ट के लिए नहीं है टीयर फोर, टीयर फोर कुछ चुनिंदा पोस्ट के लिए ही है, अदरवाइज आपको सिर्फ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने जाना है। इसमें कोई भी इंटरव्यू नहीं है, नो इंटरव्यू, ठीक है। तो आपको अगर इंटरव्यू के बिना की जॉब चाहिए तो ये सबसे बड़ी और सबसे अच्छी और सबसे अच्छे डेजिग्नेशन वाली जॉब है, ठीक है। फाइनल ईयर के स्टूडेंट भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई Percentage Criteria भी नहीं है, ग्रेजुएशन वाले अप्लाई कर सकते हैं, बीस से तीस साल का गैप है और कोई भी इंटरव्यू नहीं है। आपको जस्ट स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन को प्रोसीजर करना है, फॉलो करना है और वो सिलेक्ट होने के बाद आपका सिलेक्शन पक्का हो जाएगा, ठीक है। वापस से फॉलो करवा देता हूँ। टीयर वन है कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन, वो वो क्लियर करोगे तो ही आप दे पाओगे टीयर टू, और वो है वो भी है कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन। सत्रह से पहले ये ऑफलाइन होते थे, सत्रह के बाद अब ये ऑनलाइन होने शुरू हो गए हैं। थर्ड जो टीयर है वो है पेन एंड पेपर मोड है, वो ऑफलाइन ही होगा और वो डिस्क्रिप्टिव पेपर है। और टीयर फोर जो है वो है कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट या तो डेटा एंट्री स्किल टेस्ट, वो कुछ चुनिंदा पोस्ट के लिए ही है। और बाकी अगर आप ये तीनों टीयर कॉल क्वालिफाई कर चुके हो तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए पहुँच जाना है, ठीक है। अब सबसे महत्वपूर्ण बात आपको मैं बता दूँ, टीयर फोर जो है वो ये जो कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट है या फिर डेटा एंट्री स्किल टेस्ट है वो कंपलसरी तो है बट जस्ट क्वालिफाइंग नेचर में है, इनके मार्क्स कहीं आगे यूज़ होने वाले नहीं है फाइनल मेरिट में, ठीक है। तो फाइनल मेरिट में मार्क्स किसके यूज़ होने वाले हैं? तो फाइनल मेरिट में मार्क्स यूज़ होने वाले हैं टीयर वन के, टीयर टू के, टीयर थ्री के। जी हाँ, यहाँ पे कोई भी एग्ज़ाम ऐसी नहीं है कि टीयर वन सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर में है। आपको टीयर वन में भी अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा, टीयर टू में भी अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा और टीयर थ्री में भी अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा, जिसकी वजह से आपका फाइनल मेरिट अच्छा ही बने, ठीक है। और आपको जो डिज़ायर्ड पोस्ट चाहिए, जनरली सबको Income Tax Officer बनना होता है, तो वो आपको चाहिए रहती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है कि आपको ये तीनों टीयर में अच्छा स्कोर करना है। और टीयर फोर में अगर आपके लिए सी कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट बनता भी है तो वो जस्ट क्वालिफाइंग नेचर में होगा, आपको जस्ट वो क्लियर करना रहेगा। बाकी मेरिट तो टीयर वन, टू एंड थ्री से ही बनेगा। नेगेटिव मार्किंग होगा और वो होगा वन फोर्थ, ठीक है।
one fourth negative for per each wrong answer. चलिए, अगर मैंने आपको Selection Procedure बता दिया तो काफ़ी लोग बोलेंगे कि सर एग्ज़ाम पैटर्न भी तो बता दो। चलो एग्ज़ाम पैटर्न बता देते हैं। सबसे पहले टीयर वन के लिए जाते हैं। टीयर वन है कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन, जिसमें होता है आ, आ, सबसे पहला general general intelligence and reasoning, पच्चीस नंबर ऑफ क्वेश्चन है और मैक्सिमम मार्क फिफ्टी है। General awareness twenty five question fifty marks, quantitative aptitude twenty five question fifty marks और English comprehension twenty five question fifty marks. Total question हो जाएंगे सौ और टोटल मार्क्स हो जाएंगे दो सौ। ठीक है, तो इसमें वन फोर्थ नेगेटिव होगा। वन फोर्थ नेगेटिव यानी एक क्वेश्चन दो मार्क का है तो नेगेटिव हो जाएगा पॉइंट फिफ्टी, सही है ना। एक क्वेश्चन दो मार्क का है तो नेगेटिव पॉइंट फिफ्टी हो जाएगा। और इस टोटल हंड्रेड क्वेश्चन के लिए आपको मिलेगा टाइम सिक्सटी मिनट। कोई सेक्शनल टाइम नहीं है तो आपको सिक्सटी मिनट में ये सारे क्वेश्चन ख़त्म करने हैं। ठीक है, एग्ज़ाम ऑब्जेक्टिव होगा, ऑनलाइन होगा। समझ में आ गई बात। तो ये है टीयर वन रीजनिंग का पच्चीस क्वेश्चन पचास मार्क्स, सभी सेक्शन के पच्चीस क्वेश्चन पचास मार्क। ठीक है, यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट बात बता दूँ, जैसे कि ये ए है, ये बी है और डी है, मतलब रीजनिंग, जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश है वो ग्रेजुएशन लेवल का पूछा जाएगा, वो ग्रेजुएशन लेवल का पूछा जाएगा। और जो मैथ्स बच गया है वो पूछा जाएगा आपके टेंथ के लेवल का। समझ गए? ऐसा इंस्ट्रक्शन में लिखा है तो मैंने आपको बता दिया। चलिए, ये क्लियर है। यहाँ पे टीयर वन ऑनलाइन होगा, ऑब्जेक्टिव होगा, यानी एमसीक्यू ही पूछे जाएंगे और चार सब्जेक्ट होंगे, reasoning, general awareness, quantitative aptitude और इंग्लिश लैंग्वेज। सभी के सभी में पच्चीस क्वेश्चन होंगे हर सेक्शन में और हर सेक्शन के मार्क्स हो जाएंगे फिफ्टी। टोटल क्वेश्चन हो जाएंगे हंड्रेड, मार्क्स हो जाएंगे टू हंड्रेड और ड्यूरेशन आपको मिलेगा एक घंटे का। ठीक है, तो बढ़ते हैं अगले यानी सेकंड टीयर टू की ओर। टीयर टू भी कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन है और ये भी ऑब्जेक्टिव यानी एमसीक्यू बेस्ड ही है और ये भी ऑनलाइन है और यहाँ पे भी नेगेटिव मार्किंग वन फोर्थ ही है। ठीक है, इसमें सेक्शन नहीं है, इसमें पेपर है बाकायदा। जैसे कि पेपर वन वो है सिर्फ मैथ्स है, क्वांटिटेटिव एबिलिटीज़ यानी मैथमेटिक्स, जिसमें सौ क्वेश्चन रहेंगे, दो सौ मार्क रहेंगे, यानी एक क्वेश्चन दो मार्क का होगा और वन ट्वेंटी मिनट्स मिलेंगे, मतलब एक पेपर दो घंटे का रहेगा। ठीक है, यहाँ पे फोर ईच पेपर लिखा है, मतलब हर एक पेपर। पेपर टू है इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन, यानी इंग्लिश लैंग्वेज का, उसमें दो सौ क्वेश्चन है और दो सौ मार्क है और टाइम तो दो घंटे का।
थर्ड पेपर है स्टेटिस्टिक्स, वो है 100 क्वेश्चन 200 मार्क, टाइम रहेगा 2 घंटा। और फोर्थ पेपर है general studies finance and economics, वो है 100 क्वेश्चन 200 मार्क और ड्यूरेशन रहेगा 120, मतलब चार पेपर। अब इस फोर पेपर में से ये पेपर वन एंड पेपर टू सभी पोस्ट के लिए कंपलसरी है। आपको ये पेपर सभी पोस्ट, कोई भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, आपको ये दोनों पेपर तो देने ही देने हैं। पेपर थ्री और पेपर फोर पर्टिकुलर पोस्ट के लिए है, वो मैं आपको आगे चल के बताता हूँ नेक्स्ट स्लाइड में। बट ये समझ जाओ paper one and paper two compulsory है, paper three and paper four particular post के लिए ही है, ठीक है। पेपर वन का 100 क्वेश्चन 200 मार्क 2 घंटे का समय, पेपर टू का 200 क्वेश्चन 200 मार्क 2 घंटे का समय, पेपर थ्री 100 क्वेश्चन 200 मार्क 2 घंटे का समय और पेपर फोर 100 क्वेश्चन 200 मार्क 2 घंटे का समय। नेगेटिव मार्किंग वन फोर्थ है, एग्जाम ऑनलाइन रहेगा और ऑब्जेक्टिव ही रहेगा, यानी एमसीक्यू बेस्ड ही रहेगा। तो टीयर वन की एग्जाम पैटर्न आपको पता चल गई, टीयर टू की एग्जाम पैटर्न पता चल गई। तो चलिए मैं उन दोनों का कॉमन इंस्ट्रक्शन बता देता हूँ कि नेगेटिव मार्किंग दोनों पेपर में वन फोर्थ है, मतलब टीयर वन में भी वन फोर्थ है, टीयर टू में भी वन फोर्थ है, ठीक है। टीयर टू में paper one and paper two compulsory है सारे पोस्ट के लिए, ठीक है, जैसा मैंने बताया। पेपर थ्री जो है वो सिर्फ और सिर्फ junior statistical officers and statistical investigator grade two की पोस्ट के लिए ही है। मतलब ये दो पोस्ट का अगर आप चयन करते हो, उनके लिए अगर आप एलिजिबल होते हो, क्योंकि उनके लिए तो एजुकेशन qualification भी डिजायरेबल है, तो इस पोस्ट के लिए अगर आप एलिजिबल हो तो आपको कंपलसरी पेपर वन पेपर टू तो देना ही है, साथ ही साथ पेपर थ्री भी देना है। और अगर पेपर फोर आपके लिए एलिजिबल बनता है, अगर आप असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर या असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर के लिए अप्लाई करते हो तो आपको पेपर फोर कंपलसरी देना बन जाता है। मतलब पेपर वन और टू तो देना ही है और पेपर फोर भी आपको देना रहेगा। और जो इन पोस्ट के लिए पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं है उनको इन दोनों पेपर का कोई टेंशन लेना नहीं है, कोई काम का नहीं है, आपको पूछने वाले नहीं है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपको मैंने अ, अभी तक क्या क्या बता दिया वो बता देता हूँ आपको। मैंने टोटल पोस्ट बता दी, age limit बता दी, एजुकेशनल qualification बता दिया, tier selection mode of selection बता दिया, फिर टीयर वन की एग्ज़ाम पैटर्न बता दी, टीयर टू की एग्ज़ाम पैटर्न बता दी। तो अब बढ़ते हैं टीयर थ्री की ओर। टीयर थ्री में पेन और पेपर मोड होता है, यानी ऑफलाइन एग्जाम होती है, आपको रिटर्न करना होता है, लिखना रहता है। डिस्क्रिप्टिव पेपर बोलते हैं जिसको, पेन एंड पेपर मोड में क्या लिखना होता है, डिस्क्रिप्टिव पेपर इन इंग्लिश और हिंदी, या तो आप चयन कर सकते हो इंग्लिश या तो चयन कर सकते हो हिंदी। क्या करना होता है, writing essay, précis, letter, application etc. Definitely आपको एसे लिखना होगा, प्रेसी लिखना होगा, लेटर लिखना होगा, एप्लीकेशन लिखना होगा, या तो हिंदी या तो इंग्लिश में। टोटल मार्क्स कितने अलॉट किए हैं गए हैं, सौ मार्क्स, और टोटल मिनट्स कितनी दी गई है, सिक्सटी मिनट्स, ठीक है। तो ये पेन एंड पेपर मोड है।
बढ़ते हैं टीयर फोर की ओर, ठीक है। टीयर थ्री भी आपको आना है। टीयर वन आप ये चीज़ समझ जाओ, टीयर वन क्वालिफाई करोगे तो टीयर टू में जाओगे, ठीक है। टीयर टू क्वालिफाई करोगे मतलब टीयर वन और टीयर टू मिला के टीयर थ्री में आपको जाने को मिलेगा, और टीयर थ्री क्वालिफाई करने के बाद ही आपको टीयर फोर के लिए जाने को मिलेगा, ठीक है। तो और ये टीयर वन, टीयर टू और टीयर थ्री तीनों के मार्क्स इंक्लूड होने वाले हैं, एडिशन होने वाले हैं। तो आप किसी में एक में भी मतलब अच्छा परफॉर्म करोगे, किसी एक में बुरा परफॉर्म करोगे, ऐसा मत करना, सभी में मार्क्स अच्छे लाना। बढ़ते हैं टीयर फोर की ओर। टीयर फोर को बोलते हैं स्किल टेस्ट। स्किल टेस्ट दो टाइप की ये लोग लेते हैं, डेटा एंट्री स्किल टेस्ट और computer proficiency test. Data entry entry skill test जो होती है वो किसके लिए है, तो टैक्स असिस्टेंट के लिए है, जो सेंट्रल एक्साइज और इनकम टैक्स में रहेंगे उस पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे। और उसमें क्या करना रहेगा, तो आपको एट थाउजेंड की डिप्रेशन लगाना है एक घंटे में कंप्यूटर पे, ठीक है। तो एट थाउजेंड की प्रेस होनी चाहिए पर आवर। और अगर कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट की बात करें तो उसमें आपको वर्ड प्रोसेसिंग का एक मॉड्यूल बनाना रहेगा, एक स्प्रेडशीट का मॉड्यूल बनाना रहेगा और एक जनरेशन ऑफ स्लाइड्स, यानी आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड और स्प्रेडशीट और पावर पॉइंट का टेस्ट देना रहेगा। और ये भी कौन सी पोस्ट के लिए, मैंने आपको बताया था कि टीयर फोर तो पर्टिकुलर पोस्ट के लिए है, और पर्टिकुलर पोस्ट कौन सी, central excise, income tax, assistant section officer in this department, assistant in this department, this department and assistant in Ministry of Mine, Inspector Central Excise, Inspector Preventive Officer, Inspector Examiner in CBIC। तो इन पोस्ट के लिए ही आपके लिए टीयर फोर आएगा। अगर आप इन पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं हो, या तो फिर आपने इसकी प्रायोरिटी नहीं दी है, या तो फिर आपको इसके लिए जाना नहीं है, तो आपको टीयर फोर नहीं आएगा, जस्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आएगा, ठीक है। टीयर फोर वैसे भी क्वालिफाइंग नेचर में है, ठीक है। क्वालिफाइंग नेचर का मतलब क्या है, इसके मार्क्स कहीं भी इंक्लूड नहीं होने वाले, ठीक है। आपको जस्ट इसमें पास होना है, ठीक है। मार्क्स किसके इंक्लूड होंगे, टीयर वन के प्लस टीयर टू के प्लस टीयर थ्री के, और फाइनल मेरिट बनेगा। मुझे उम्मीद है कि मैंने आपको टीयर फोर तक सही से ड्राइव कर लिया है। अगर आपको यहाँ तक समझ में आ गया हो तो मेरी खुद मतलब मुझे बहुत मतलब खुशी होगी। तो बढ़ते हैं आगे। आगे बताता हूँ Application Fee कितनी होती है। जी हाँ, एप्लीकेशन फ़ीस भी है कि सौ रुपया हर एक को देना है, कुछ लोगों को छोड़ के। कुछ लोग में कौन है, तो वुमेन कैंडिडेट हो तो उनके लिए कोई फीस नहीं है। अगर आप एससी या एसटी कम्युनिटी में हो तो भी आपके लिए कोई फीस नहीं है। अगर आप पर्सन विद डिसेबिलिटी में हो तो भी आपके लिए कोई फीस नहीं है। और अगर आप एक्स सर्विसमैन हो एलिजिबल में तो भी आपके लिए कोई फीस नहीं है। तो इन शॉर्ट अगर आप इन पोस्ट के अलावा, इन कैटेगरी के अलावा में आते हो तो आपको सौ रुपये फीस देनी पड़ेगी और सौ रुपये काफ़ी कम है, इतनी ज़्यादा फीस नहीं है, तो टेंशन मत लो और फिलअप कर देना ज़रूरी होता है। मेरे ख्याल से आपको पता चल गया होगा कि Application Fee कितनी मिलती है। तो बढ़ते हैं आगे। आगे क्या चाहिए हमें? सिलेबस। यहाँ मैंने आपको सिलेबस देने का भी वादा किया था, तो आपको मैं सिलेबस भी दे रहा हूँ। यहाँ पे टीयर वन के लिए जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का सिलेबस है। आप इसको वीडियो को पॉज करो और पूरा सिलेबस या तो स्क्रीनशॉट ले लो या तो पढ़ लो। दूसरा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड टीयर वन के लिए, तो ये भी आप वीडियो पॉज करो और देख लो। तीसरा जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन, वीडियो को पॉज करो और देख लो। तो ये मैंने आपको बता दिए syllabus for the tier one examination, मतलब टीयर वन एग्जामिनेशन में जो चार सब्जेक्ट थे उन चारों सब्जेक्ट के मैंने आपको सिलेबस दिखा दिए। ठीक है, चलो टीयर टू की बात कर लेते हैं। टीयर टू में क्वांटिटेटिव एबिलिटीज़ यानी पेपर वन का सिलेबस ये रहा। ठीक है, टीयर टू का पेपर टू का सिलेबस यानी इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन का सिलेबस ये रहा। और मैंने पेपर थ्री और पेपर फोर का सिलेबस नहीं दिया है सिलेबस में, मतलब टीयर टू में पेपर थ्री जो स्पेशलाइज पोस्ट के लिए है, कौन कौन सी पोस्ट है जो बता देते हैं, छोड़ो अभी मैंने वो, हाँ लो मिल गया। चलो स्पेशलाइज पोस्ट यानी paper one, paper two, paper three. Paper three statistics का है जिसमें आपको आ, मतलब collection, classification and presentation and statistical data, measures of का सेंट्रल टेंडेंसी। अगर आपको पेपर थ्री एंड पेपर फोर का सिलेबस चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना है। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी एडवर्टाइजमेंट की, उसमें आपको पूरा सिलेबस मिल जाएगा। ठीक है, तो आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, वहाँ पे पेपर थ्री एंड पेपर फोर का सिलेबस आपको पीडीएफ में मिल जाएगा। और वो कौन से पेज नंबर पे मिलेगा वो भी बता देता हूँ। पेज नंबर पेज नंबर 21 पे आपको सिलेबस मिल जाएगा, 21 और 22। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आप उतना तो कर ही लोगे क्योंकि उसका सिलेबस काफ़ी सारा लंबा चौड़ा है और मैं वीडियो में डालता तो वो ज़्यादा लेंदी हो जाता। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स, जी हाँ कुछ मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है in tier one, each paper in tier two and tier three. तो tier one, tier two and tier three में मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स कितने हैं? अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी में हो तो आपको थर्टी परसेंट तो मिनिमम लाने ही है। अगर आप ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी, ईडब्ल्यूएस मतलब इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, उसके लिए 25% कंपलसरी है, और अगर आप अदर्स कैटेगरी में हो तो आपके लिए 20% लाने कंपलसरी है, ठीक है। तो अदर्स मतलब बाकी बच गई कैटेगरी उनके लिए, ठीक है। अनरिजर्व के लिए 30%, ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए 25% और अदर के लिए 20%। Based on the marks obtained in tier 1, computer based examination will be shortlisted category wise and tier 2 and tier 3। मतलब अगर आप टीयर 1 क्वालिफाई करते हो उसके मार्क्स के आधार पे आपको टीयर 2 और टीयर 3 में जाने को मिलेगा। और separate cut offs will be fixed. जैसा कि टीयर 2 में आपके पास 4 पेपर होते हैं, उसमें से 2 पेपर तो कंपलसरी होते हैं और 2 पेपर स्पेशलाइज होते हैं। उन 2 पेपर की यानी पेपर 3 एंड पेपर 4 के लिए अलग से कट ऑफ बनाई जाएगी और उसके लिए फिक्स किया जाएगा, ठीक है। तो ये मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है, जस्ट आपके नॉलेज के लिए। आगे बढ़ते हैं, कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन देख लेते हैं, जैसा कि Based on the aggregate performance in Tier 1 and Tier 2 examination, candidates will be shortlisted for the evaluation of Tier 3. Obviously, अगर आप Tier 1 में क्वालिफाई होंगे तो Tier 2 में जाओगे, Tier 2 में क्वालिफाई होंगे तो Tier 1 and Tier 2 का एग्रीगेट परफॉर्मेंस मिला के Tier 3 के लिए qualification आपको uh, मतलब उसके लिए जाओगे। आगे क्या लिखा है, candidates who are not qualified in tier two, वो tier 2 will not eligible. Obviously अगर आप टीयर 2 में क्वालिफाई नहीं होते हो तो आप आगे नहीं जा पाओगे, आप प्रोसीजर से ही बाहर निकल गए। Based on the aggregate performance of qualified candidates, tier 1, tier 2 and tier 3 examination, candidate will be shortlisted to appear in document verification and skill test. आप डीवी यानी टीयर 4 में तभी जा पाओगे जब आपका aggregate marks tier 1, tier 2 and tier 3 का एलिजिबल हो जाएगा टीयर 4 में जाने के लिए, तभी तभी आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या तो स्किल टेस्ट के लिए जाना पड़ेगा। स्किल टेस्ट जैसा कि मैंने आपको बताया वो सिर्फ मैंडेटरी है और वो क्वालिफाइंग नेचर में है, उसके स्कोर लास्ट में काउंट होने वाले नहीं है। बट अगर आप स्किल टेस्ट में फेल्स होते हो, अगर क्वालिफाई नहीं होते हो तो आप not eligible हो जाओगे, यानी आपको एग्जाम में से रेस में से बाहर निकल जाओगे इन शॉर्ट, ठीक है। तो आपको टीयर टू वन में भी अच्छा परफॉर्म करना है, टीयर 2 में भी अच्छा परफॉर्म करना है, टीयर 3 में भी अच्छा परफॉर्म करना है और टीयर 4 में पास तो होना ही है, ठीक है। मेरिट लिस्ट कैसे बनेगा, जैसे कि मैंने आपको बता ही चुका हूँ कि prepared on the basis of overall performance of the candidates in tier 1, tier 2, tier 3 examination. मुझे उम्मीद है कि आपके सारे डाउट क्लियर्स हो चुके होंगे ये पूरे वीडियो में। अगर कोई भी डाउट्स रहेगा तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो, मैं आपके डाउट सॉल्व करने की कोशिश पूरी पूरी करूंगा। एक बार फिर से रिकैप कर लेते हैं, एग्ज़ाम कौन सी थी, SSC CGL। Age limit क्या चाहिए, कौन Apply कर सकता है, तो एनी ग्रेजुएट।
ठीक है, age limit क्या चाहिए, तो जनरली 18 से 27 भी है और नॉट मोर देन 32 या 30 इयर्स भी है। ठीक है, तो ये दोनों फुलफिल कर रहा है Eligibility क्राइटेरिया, यानी आप एलिजिबल हो। ठीक है, और दूसरी चीज़ क्या है, कुछ पोस्ट के लिए तीन पोस्ट ऐसी है जिसके लिए प्रिस्क्राइब्ड qualification चाहिए, तो वो होगा तो ही आप उसके लिए जा पाओगे। Percentage Criteria कोई नहीं है। Selection Procedure मैंने आपको बता दी है। टीयर वन है, वन से लेके फोर तक है। ठीक है, कोई भी इंटरव्यू नहीं है, नो इंटरव्यू। मैंने Application Fee बता दी है, सौ रुपये है कुछ लोगों को छोड़ के। ठीक है, और मैंने पूरा चीज़ आपको सिलेबस भी बता दिया है, एग्ज़ाम पैटर्न भी बता दिया है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर बनता है, एक शेयर भी ज़रूर बनता है, ताकि आपका भी भला हो और आपके दोस्तों का भी भला हो, उनको भी ये अवेयरनेस मिले कि SSC CGL exam होता क्या है और उसके लिए क्या प्रिपेयर करना रहता है। और चैनल अच्छी लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना, ताकि जब भी मैं आपके लिए नया वीडियो अपलोड करूं आपको उसका नोटिफिकेशन सीधा मिल जाए और आप कोई भी अपडेट से मिस ना हो पाए। अंत में इतना ही कहूँगा, अगर आप मुझसे कोई पर्सनल सवाल करना चाहते हो तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी है I B P S underscore Guruji, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, क्योंकि मैं वहाँ पे मोस्टली एक्टिव होता हूँ। बाकी अंत में वीडियो देखने बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे और आप एसएससी सीजीएल के लिए रेडी हो जाओ।